गुजरात में मोधी मैजीक और आपकी एंटी ने बिजेपी को बंपर जीत दिलाई है। गुजरात बिधान सबाचुनाओ के इतिहास में बिजेपी को ये सबसे बड़ी जीत मिली है। क्यों नहीं हावी हुई बिजेपी के खिलाफ पाटिदारों की नराजगी का क्या हुआ ये सब इस वीडियों में जानेंगे। सवाल ये भी है कि अगर ये मोधी का ही जादू है तो हिमाचल और सेरी चुनाओं में ये जादू क्यों नहीं काम कर पाया। आखिर गुजरात में ऐसा क्या खास था कि बिजेपी को महा जीत मिली है। अब जान लेते हैं कि बिजेपी के जीत के पीछे के फैक्टर क्या रहे हैं। पहला फैक्टर पीएम मोधी का चेहरा। गुजरात बिजेपी नहीं बलकि पीएम मोधी चुनाओ लड़ रहे थे। अगर ये बात कहें तो आतिशोक्ति नहीं होगी। लगतार चार बार गुजरात के मुख्यमंती रह चुके पीएम मोधी प्रदेश और गुजरात की जनता की नब्स को अच्छे से जानते हैं। गुजरात बिजान सबाचुनाओं के एलान के बाद से ही पीएम मोधी गुजरात में डटे हुए थे। वो अपनी सभावों और रैलियों में खुद को गुजरात का बेटा कहकर जनता में ये संदेश दे रहे थे कि बीजेपी की हार पार्टी की हार नहीं बलकि आपके बेटे की हार होगी। और भी पूल हादसे को लेकर भी पीएम मोधी ने जीस प्रकार से सक्रियता दिखाई उससे भी जनता के बीच एक अच्छा संदेश गया। दूसरा काराण इंटी इनकमबिंसी को निश्क्रिय करने के लिए माइक्रो लेबल पर संगठन पर काम। किसी भी पार्टी का सत्ता से बाहर जाना और सत्ता में वापस आने में इंटी इनकमबिंसी सबसे बड़ा फैक्टर होती है। 27 साल के बीजेपी राज में एंटी इंकंबेंसी को निश्क्रिय करने के लिए बीजेपी ने माइक्रो लेबल पर संगठन पर काम किया था जिसके जिम्मेदारी खुद ग्रेह मंती अमीश शाह निभा रहते। इसमें कोई दोराय नहीं है कि दूसरे राजियों के मुखाबले गुजरात में बीजेपी का संगठन काफी मजबूत है। यही बीजेपी के खिलाफ एंटी इंकंबेंसी को साधने में काम्याब रहा। अमीश शाह ने जहां भी एंटी इंकंबेंसी को हावी होते देखा वहां के उमिद्वार को बदल दिया। बड़ा उदाहरण मुर्भी, बिजे रुपाणी और नितिन पटेल की सीटों का है जहां बिजेपी ने अपने उमिद्वार ही बदल दिये। तीसरा कुरोना कुप परबंधन के बाद बदला गया मुख्यमंत्री। गुजरात में कुरोना के दोरान लोगों को इलाज नहीं मिल पा रहा था। शौओं को रखने के लिए जगह नहीं थी। शौदागरी में शौओं को जलाने की व्योस्ता नहीं थी। ये सभी खबरें मेडिया के स्क्रीन पर फ्लैश हुई। तब लगा कि जनता का गुस्सा चुनाओं में उत्रेगा लेकिन बिजेपी ने सारा ठिकरा मुख्यमंत्र से उठी थी। भुपेंद पटेल को मुख्यमंत्री बना बीजेपी ने ये भी साध लिया यानि एक तीर से दो निशाना। चौथा काराण आंदोलन से उपजे त्रिमूर्तियों को पस्त करने में काम्याब रही बीजेपी। इन्होंने साल 2017 के विधान सभा चुनाओं में बीजेपी को चुनाओती दी थी और तब इन्हें बीजेपी के राम यानि रूपानी अमीत मोधी के खिलाप प्रमुख विपक्षिक कॉंग्रेस के हज यानि हार्दिक अलपेश जिगनेश के रूप में देखा गया था। के खिलाफ पाटिदारों ने आरक्षण के लिए बड़ा अंदोलन किया था। इसका गुस्सा पाटिदारों ने साल 2017 के विधान सभा चुनाओं में दिखाया। जिसका नतीजा रहा कि कॉंग्रेस 77 पर पहुंच गई और बीजेपी स्यकड़ा तक भी नहीं पार कर पाई। इसके बाद बीजेपी ने पाटिदारों को आरक्षण दिया। घुपेंद पटेल को सीम बनाया और हार्दिक पटेल को भी अपने पाले में कर लिया। लिहाजा पाटिदार आंदोलन बे असर रहा। इसका भी फायदा बीजेपी को इस बार मिला है। बीजेपी ने इस्थानी प्रशासन की लापरवाही थी। इसमें सक्त कारवाई की जाएगी। गुजरात के ग्रिय मंत्री हर्श संगवी लागातार घटना इस्थल पर डटे रहे और कारवाई का श्वासन देते रहे। मुख्यमंत्री भुपेंद पर टेल ने भी घटना इस्थल पर प कि सरकार उनके साथ है लापरवाही स्थानिय प्रशासन से हुई है इसी का नतीजा रहा कि बीजेपी ने मोर्वी से भी जित दर्च कर ली है आप ए आई एमाइम की एंटी से बीजेपी की सीटे बढ़ी हैं दरसल गुजरात बिधान सबाचुनाव 2022 में जोर शोर से मैदान मे उतरी आपको 13 फीसदी के खरीब वोट मिले हैं ए आई एमाइम को भी खरीब आधा फीसदी बीजेपी को तिरपन और कॉंग्रेस को 27 फीसदी वोट मिले हैं अभी नाकरों को देखेंगे तो साफ नजर आएगा कि आपने कॉंग्रेस के वोट को अपने उपर ट्रांसफर कर सूरत और राजकोर्ट पर रहे लिया की यहां कॉंग्रेस का जनाधार सबसे कमजोर था उधर प्रियंका गादे भी हिमाचल में ही रही यानि कुल मिला कर कॉंग्रेस ने गुजरात विधान सबाचुनाव को राम भरो से छोड़ दिया था जिसका नतीजा रहा कि उसका वो सनुचल क सजग हैं कि अगर अपने ही प्रदेश में हमें हार का सामना करना पड़े गा तो फिर हम किस मुह से दूसरे प्रदेशों में जा कर वोट मांगेंगे बीजेपी गुजरातियों को ये भी संदेश देने में काम्याब रही कि अगर प्रदेश में आप लोग सरकार बनाते हैं तो दिल्ली की दूरी गुजरात से ज्यादा दूर नहीं होगी